दोस्तों, आज की इस वीडियो में हलवाई स्टाइल समोसा बनाएंगे। बहुत इजी Recipe बताऊंगा इसमें, और एकदम जैसे हलवाई की दुकानों पे हम लोग बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही सेम टू सेम Recipe आप सभी को बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाला बटन ऑन कर लेना ताकि आप सभी को हलवाई वाली रेसिपीज मिलती रहे। चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले समोसा बनाने के लिए इंपॉर्टेंट है कि हम इसका डो रेडी करके रख दें पहले। तो डो बनाने के लिए मैदा चाहिए हमें। यहाँ पे मैंने कप से बताऊँ तो डेढ़ कप मैदा लिया है और ग्राम में बताऊँ तो ये 250 ग्राम मैदा है। 250 ग्राम मैदा और आधा टीस्पून नमक डालना है इसके अंदर। आधा टीस्पून ही हमें अजवाइन डालना है। अजवाइन को थोड़ा सा हाथ पे रगड़ के डालेंगे तो फ्लेवर एक्टिवेट हो जाता है। और खस्ता करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें हम घी का यूज़ करेंगे। बीच में सेंटर में थोड़ा सा जगह बना ले, इसके अंदर घी और पानी हम दोनों डालेंगे। तो सबसे पहले घी हमें डालना है। हम यहाँ पे घी का यूज़ कर रहे हैं 50 से 60 ग्राम। अगर कप से बताऊं तो ये एक चौथाई कप है। पानी भी इतना ही डालेंगे। दोनों चीज़ थोड़ा सा गुनगुना गर्म होना चाहिए तो ज़्यादा अच्छे से डो बनेगा। बाकी आप कोई भी डाल सकते हो, पानी हल्का सा गर्म हो तो अच्छी बात है। आप घी चाहे तो ऐसे ही डाल सकते हैं। उसके बाद अच्छे से इसका डो बना के रेडी करके 10 मिनट के लिए रख देना है। डो जो है वो बिल्कुल टाइट होना चाहिए। पानी आप बाद में ज़रूरत लगे तो और डाल सकते हैं। उसके बाद हम किसी भी कपड़े से या फिर किसी भी पॉलीथिन में इसको कवर करके 10 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम क्या करेंगे, हमारे पास यहाँ पे बॉईल किया हुआ उबला हुआ आलू है। आलू मैंने लिया है, ये 400 से 500 ग्राम आलू है, 600 ग्राम के करीब होगा ये आलू। इसे आप चाहो तो इस तरह से क्रश कर लो, चाहे आप इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लो। ये देखिए मैं इसे छोटा-छोटा ऐसे टुकड़े में क्रश कर रहा हूँ, ऐसे तोड़ रहा हूँ बस इसको। आप चाहो तो छोटे-छोटे पीसेस में इसको कट कर सकते हो। बिल्कुल इसको मैश नहीं कर देना है, मैश करने से बिल्कुल ये पेस्ट जैसा बन जाएगा, तो उसे पेस्ट नहीं बनाना, ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है। ये देखिए ऐसे, तो ऐसे ही हमने सारे तोड़ लिए। अब इसका हम रेडी करेंगे तड़का। तो तड़का रेडी करने के लिए एक पैन में एक बड़ा चम्मच कोई भी घी ऑयल जो भी डालना हो डाल सकते हैं। उसके बाद आधा छोटी चम्मच जीरा और ये एक टेबल स्पून मैं डाल रहा हूँ साबुत धनिया। साबुत धनिया को थोड़ा सा क्रश के करके कूट के या फिर हाथ से रगड़ के डालें। बारीक बारीक लहसुन काट के आप थोड़ा सा डाल सकते हो अगर आपको पसंद है लहसुन। और प्याज अगर आप नहीं खाते हो तो आप यहाँ पे लहसुन स्किप कर सकते हो। प्याज तो हम नहीं डाल रहे हैं, आप लहसुन भी स्किप कर सकते हो, लहसुन भी ना डालें। तो यहाँ पे लहसुन और हरी मिर्च को हमें थोड़ा सा भुनना है। तो लहसुन मैंने पहले से डाल दिया है, थोड़ा सा फाइन चॉप करके डाला था। उसके बाद हरी मिर्च को भी डाल दिया है। थोड़ा सा ही भूनेंगे, इसे जलाना नहीं है, बस बिल्कुल थोड़ा सा भूनना है। उसके बाद गैस बंद कर दें। अब हमें इसके अंदर हल्दी पाउडर थोड़ा सा डालना है, हाफ टी स्पून। एक टेबल स्पून हमें डालना है यहाँ पे लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर।
अब मैंने गैस को कर दिया है बंद, क्योंकि ये जो हल्दी और लाल मिर्च होता है इससे थोड़ा सा भुनना ज़रूरी होता है ऑयल के साथ ही, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे अभी डाला है ऑयल में। बाकी अब मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब आलू इसके अंदर डाल देंगे और कुछ मसाले हैं जो वो अब हम डालेंगे, उसके बाद मिक्स करेंगे। तो एक चम्मच धनिया पाउडर और एक, एक या फिर आधा चम्मच के करीब आप आमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला डाल सकते हो चटपटा टेस्ट के लिए। आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा यहाँ पे डालेंगे काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर ऑप्शनल है, अगर नहीं डालना तो आप स्किप कर सकते हो। थोड़ा सा डालेंगे यहाँ पे किचन किंग मसाला, इससे ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। उसके बाद थोड़ी सी कसूरी मेथी और लास्ट में हम डालेंगे नमक। तो नमक स्वाद अनुसार आप डाल सकते हो, जितना भी आपको पसंद है उस हिसाब से आप डालें। उसके बाद अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसके ऊपर से आप हरा धनिया काट के डाल दें और एक बाउल में इसे निकाल लेना है। बाउल में निकालने के बाद अच्छे से मिक्स करके और इसे रख देना है थोड़ी देर के लिए। तब तक ये ठंडा होगा, तब तक हम अपना जो शीट है हमारे समोसे की वो हम रेडी कर लेते हैं। तो हमारा डो, जो मैदे का डो था बना के रखा था, वो बिल्कुल सेट हो चुका है। अब इसे हमें छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ना है। जो भी साइज़ के आप समोसे बनाना चाहते हैं उतने बड़े-बड़े आप यहाँ पे पीसेस तोड़ सकते हैं। एक शीट में दो समोसे बनेंगे, मतलब एक लोई में दो समोसे बनेंगे। तो जितनी भी आप साइज़ रखेंगे उस हिसाब से साइज़ आप बना सकते हो। शीट चाहे पतली बेले चाहे थोड़ी सी मोटी रखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस जैसे भी आपको रखना है आप रख लेना। ये देखिए ऐसे मैंने इसे तोड़ लिया है। तो नाइन पीसेज है, नाइन पीसेस के हिसाब से अट्ठारह समोसे हमारे बन जाएंगे, मतलब एटीन समोसा बन जाएगा। ऐसे बिल्कुल थोड़ा सा क्लीन कर लेना है। उसके बाद थोड़ी देर के लिए ऐसे ही बाउल में रख दे और वन बाय वन हम इसे बेलना भी स्टार्ट करेंगे साथ के साथ। साथ में ये जो डो है ये रेस्ट होता रहेगा। उसके बाद ये थोड़ा सा हम यहाँ पे मैदा लेंगे, सूखा वाला। सूखा मैदा हमें सिर्फ ऊपर की साइड से लगाना है, नीचे की साइड से नहीं लगाना। नीचे की तरफ नहीं लगाना बिल्कुल भी, सिर्फ ऊपर लगाना है ताकि बेलन में ना चिपके। वैसे सूखा मैदा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हम इसे बेलेंगे थोड़ा सा लंबा करके। ये वाली जो शीट है इसे गोल नहीं बेला जाता, तो गोल बेलेंगे तो जो समोसे का शेप है वो सही से नहीं आएगा। हल्का सा मतलब गोल से थोड़ा लंबा रखें। ये देखिए इस तरीके से, जैसे ऐसे लंबा थोड़ा सा बेलेंगे तो समोसे का जो शेप है वो बिल्कुल प्रॉपर समोसे जैसा बनेगा। आप चाहे तो सारे बेल के ऐसे रख लें, उसके बाद कटिंग करें, नहीं तो आप चाहो तो सिंगल पीसेस को भी ऐसे कट कर सकते हो। देखिए ऐसे बीच में सेंटर में इसको ऐसे कट कर दिया। देखिए अब ये दो समोसे का जो शीट है वो बिल्कुल रेडी हो गया। थिकनेस आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, पतला रखना है पतला रख सकते हैं, थोड़ा सा मोटा रखना है थिकनेस आप मोटा भी रख सकते हैं। मैंने ठीक ठाक रखा है, पतला ही रखा है, जैसे दुकान पे बनाते हैं वैसे ही रखा है। तो ऐसे ही हम सारी शीट्स को बना के रेडी कर लेंगे। उसके बाद हम फिलिंग करना स्टार्ट करेंगे। तो एक प्लेट में या फिर कहीं भी सूखा मैदा डाल के आप उसमें रख सकते हैं इसे, तो ये आपस में चिपकेंगे नहीं। ये देखिए मैदे का डो टाइट होना चाहिए तो इससे ये चिपकेंगे भी नहीं आपस में। और एक तो क्या होगा, जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये ऑयल भी नहीं ज़्यादा अब्जॉर्ब करेंगे, मतलब ऑयली नहीं रहेगा आपका ज़्यादा समोसा। तो ये टाइट रखने का फ़ायदा होता है डो का। उसके बाद जब सारे ऐसे बेल के आप रेडी कर ले, उसके बाद हमें फिलिंग करना है। इसके अंदर हम आलू फिल करेंगे। आलू हमने पहले बना के रखा है, वो ठंडा हो गया होगा। अब थोड़ा सा पानी चाहिए हमें, और ये जो शीट है अपने हाथ में इस तरह से रखना है और इसके एजेस पे पानी लगाना है। इसके साइड में पानी हल्का सा लगाना है ताकि सील करने में ईजी रहे। मैंने सबसे पहले ऊपर लगाया, उसके बाद ऐसे थोड़ा सा फोल्ड किया, सेंटर में प्रेस किया थोड़ा सा, और इसको इस तरीके से चिपका दिया। ये देखिए, और नीचे से आपका फिंगर रहेगा और ऊपर से आपका फिंगर रहेगा और ऐसे दोनों तरफ से ऐसे प्रेस कर देना। ये देखिए, ताकि ये जो ओपन ना हो बस, क्योंकि ये अच्छे से सील हो गया तो ये ओपन नहीं होगा। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से इसको दबा के सील कर देना है। उसके बाद हाथ को ऐसे करें और इसके ऊपर ऐसे रखें समोसे को, और यहाँ पे हमें फिलिंग भरनी है। जो भी जैसे बहुत अलग-अलग तरह के समोसे बनाए जाते हैं ना, कई लोग मैगी वाला समोसा बनाते हैं, कई लोग पास्ता वाला बनाते हैं, तो जो भी फिल करना है वो इसके अंदर आप कर सकते हो। हम लोग तो आलू फिल कर रहे हैं, आप चाहो तो पनीर वगैरह के समोसे भी बना सकते हो, जो भी आपको पसंद है बना सकते हो। उसके बाद फिलिंग भरने के बाद हम यहाँ पे साइड में फिर से पानी लगाएंगे और इस तरह से सील करेंगे। देखिए पहले एक साइड से फोल्ड किया, दूसरी साइड से भी ऐसे प्रेस कर दिया और इसको अच्छे से दबाना है बिल्कुल। ये देखिए इस तरह से ऐसे सील करेंगे तो ये समोसा जो है ये बिल्कुल अच्छे से सील पैक हो जाएगा और ये ओपन नहीं होगा। अभी कभी-कभी क्या होता है कि जब इसे हम फ्राई करते हैं तो फ्राई करते टाइम ये सील ओपन हो जाता है, तो ओपन ना हो इसीलिए इसको अच्छे से सील पैक करना ज़रूरी होता है। तो इसी तरीके से हम दूसरा भी बना लेंगे। देखिए बिल्कुल सिंपल है और बिल्कुल आसानी से बन जाता है। हो सकता है कि एक दो बार जब आप बनाएं तो आपसे ना बने, लेकिन दो तीन समोसा आप प्रैक्टिस करेंगे ना तो ये धीरे-धीरे बनना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब बनने लग जाएगा। ऐसे ही स्टार्टिंग में किसी से नहीं बनता, धीरे-धीरे करके ही बनता है। ये देखिए ऐसे ही हमने दोबारा ऐसे सील पैक कर दिया। ऐसे ही हम सारे बना के रेडी कर लेते हैं और इतने में 18 समोसा बनेंगे। हमने 18 पीसेस बेल के रखे हैं, तो मतलब 18 समोसे हमारे इतने आलू में बन के रेडी हो जाएंगे। तो सारे समोसे बना के हमने रेडी कर लिए हैं। अभी टाइम है इसको फ्राई करने का। तो फ्राई करने के लिए बस ऑयल में इसे फ्राई करना है, बहुत सिंपल तरीका है। चलिए फ्राई करके भी देखते हैं। यहाँ पे ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था पहले ही, थोड़ा सा गर्म हो चुका है। एक दो पीस डाल के चेक करेंगे, अगर इतना बबल्स आ रहा है, ऐसे बबल्स धीरे धीरे आ रहे हैं, तो इसका मतलब बिल्कुल सही गर्म है। ज़्यादा गर्म ऑयल नहीं चाहिए होता है। अगर ज़्यादा गर्म ऑयल होगा ना तो इसके जो समोसे के ऊपर बबल्स आ जाएंगे, छोटे-छोटे पपड़ी जैसी जम जाएगी, मतलब पपड़ी जैसी बन जाएगी, ऐसा हो जाएगा। तो छोटे-छोटे बबल्स फूल के ऊपर आ जाएंगे अगर ज़्यादा गर्म ऑयल हुआ तो। ज़्यादा गर्म नहीं रहेगा ऑयल तो बिल्कुल सही बनेंगे समोसे और बिल्कुल खस्ता रहेंगे, क्रिस्पी रहेंगे और बहुत ही परफेक्ट रहेंगे समोसे। ऐसे ही बस धीरे धीरे करके करीब पाँच से सात मिनट का टाइम लगेगा, दस मिनट का टाइम भी लग सकता है, तो डिपेंड करता है गैस चूल्हे या भट्टी या ऑयल के ऊपर, क्वांटिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो जितना भी आपको बनाना है इसी तरीके से सिंपल तरीके से आप इसे फ्राई करें और बिल्कुल जब ये ब्राउन हो जाए, ये देखिए ब्राउन होना स्टार्ट हो चुका है। अब ये जब इतने ब्राउन हो जाए तो आप इसे निकाल लें और गैस का फ्लेम हाई पे रखना है। स्टार्टिंग में जब आप इस समोसे को इसके अंदर डाल रहे हैं तो लो पे, लो पे रखें फ्लेम को और बाद में आप हाई पे करके इसे आप फ्राई कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल ऐसे गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो हम निकाल लेंगे। अब जो सेकंड बैच है वो भी हम इसके अंदर डाल देंगे। तो टोटल अठारह समोसे थे तो नौ नौ करके हमने इसे फ्राई किया है, ये देखिए। तो ऐसे ही हमने दूसरा बैच भी फ्राई कर लिया, बिल्कुल इसी तरीके से सारे हमारे रेडी हो गए। अब हम क्या करेंगे, इसे सर्व करेंगे। बस अब क्या करना, खाना ही है इसे, अब खाओ जितना मर्जी।
अभी मैं
आपको तोड़ के दिखाता हूँ, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। गर्म तो बहुत ज़्यादा है, मैं आपको तोड़ के दिखाता हूँ। बिल्कुल अच्छे से पका हुआ है, क्रिस्पी है, खस्ता है बिल्कुल। और आलू का फीलिंग आप देख सकते हो कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है देखने में, और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। तो कैसी लगी वीडियो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, घंटी वाला बटन जरूर दबा लें। Thank you, मिलते हैं।